सो, ये थोड़े Miscellaneous क्वेश्चन है भैया जो कि बन सकते हैं, आपके एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। तो अपन पहले तो कवर कर चुके हैं सारे क्वेश्चंस, बट फिर भी आपके कन्वीनियंस के लिए मैं थोड़े और क्वेश्चंस यहाँ पे कवर करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो इस क्वेश्चन को सॉल्व कीजिए, सॉल्व करके देखिए क्या आंसर आ रहा है। ये क्वेश्चन मैंने कुछ दिन पहले Facebook और इंस्टाग्राम पे भी पोस्ट किया था। कुछ लोगों ने इसके आंसर ठीक दिए, बट जैसे मोस्ट आंसर जिनके लोगों के आए थे 70% आंसर गलत गए इसके। तो आप थोड़ा केयरफुली ट्राई कीजिए, सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। हर एक चीज को लाइन बाय लाइन रन करो और सॉल्व करो। आंसर आता है तो कमेंट करो, नहीं आता तो फिर वीडियो देखो, और आ भी जाता है तो भी वीडियो देखो, ठीक है। सो नाउ अब हम इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जिन्होंने Facebook और इंस्टाग्राम पे आंसर दिए उनके लिए भी अच्छा है यार, क्योंकि उन्होंने एटलीस्ट ट्राई किया और आंसर देने की कोशिश की। सो, अब हम इसको देखते हैं कि इसको सॉल्व कैसे किया जाता है। नाउ अब स्टार्ट से मैं आपको बोलते आया हूँ कि भैया यहाँ पे अगर आपने इसका आंसर एरर दे दिया है, ठीक है, बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर एरर भी दिया था, बट वो मैं कुछ वहां पे ट्रिक्स खेल गया था, इस वजह से उन्होंने आंसर इसका एरर दे दिया था, ठीक है। वहाँ कुछ और मैंने यहाँ पे हैश इंक्लूड में कुछ लगा दिया था आईओ स्ट्रीम डॉट एच। अब उसकी वजह से सारे लोगों का दिमाग यहाँ चले गया कि भैया आईओ स्ट्रीम क्यों लगा हुआ है, इसकी जरूरत नहीं है। अब नहीं जरूरत है तो भैया वार्निंग आएगी ना कि एरर आएगा, ठीक है, क्योंकि उसका कोई कॉन्सेप्ट नहीं था, उसका कोई यूज नहीं था, तो बाकी सबका ध्यान कहाँ चले गया, उस हैश इंक्लूड पे चले गया, जो कि आप ये फोटो में देख पा रहे हो, ठीक है। तो यही सेम क्वेश्चन मैंने क्या किया था, इंस्टाग्राम Facebook पे पोस्ट किया था, बस थोड़ा सा चेंज कर दिया, बट इधर से उधर लोगों का माइंड डाइवर्ट हो गया। सो आपको डाइवर्ट नहीं करना है यार, जस्ट कॉन्सेप्ट पे ध्यान दो और आंसर दो, ठीक है। अब यहाँ पे देखोगे तो यार ये ठीक है, ये ठीक है, बट ये जो इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट का पार्ट होता है यहाँ पे ये क्या लिख दिया है, ठीक है, ये क्या बवाल हो गया भाई, ये तो पहले कभी देखा ही नहीं था। तो मैंने क्या बोला भाई, यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट अपडेट एक्सप्रेशन कुछ भी हो सकता है। तो अल्टीमेटली भैया इंक्रीमेंट नहीं कर रहे तो यहाँ पे क्या हो रही है, जे की वैल्यू अपडेट हो रही है, और ये क्या लिखा हुआ है, एक टाइप का एक्सप्रेशन लिखा हुआ है। तो इसको बस अपने को सॉल्व करना है, जे की वैल्यू फिलअप करना है, जो जे की वैल्यू आएगी उसको यहाँ पे चेक करना है, ट्रू होती है फॉल्स होती है उसके बेस पे भैया ये प्रिंट होगा या ये प्रिंट नहीं होगा, ठीक है। बस इतना सही कॉन्सेप्ट तो मैं हजार बार आपको समझा चुका हूँ कि भैया कॉन्सेप्ट यही है, ठीक है, कॉन्सेप्ट वही है जो पहले समझा दिया, जस्ट आपको फॉलो करना है, ठीक है, आपको कुछ नहीं करना। आपको आ रहा है एक्सप्रेशन तो उसको सॉल्व करो, सॉल्व करके कोई ना कोई रिजल्ट लाओ, जो रिजल्ट आ रहा है उसको कंडीशन में आके चेक करो, चेक हो रहा है ट्रू या फॉल्स, बॉडी रन करना है या बाहर निकलना है, बात खत्म, सिर्फ इतना ही कॉन्सेप्ट है।
अब इस क्वेश्चन को देखते हैं अपन और समझते हैं कि क्या आंसर होगा इसका प्रोबेबली। तो भैया आई की वैल्यू क्या कर रखी है इन्होंने, ट्वेंटी कर रखी है। के की वैल्यू क्या कर रखी है इन्होंने, जीरो कर रखी है। जे की वैल्यू इन्होंने क्या कर रखी है, अभी कुछ नहीं है तो गार्बेज है, ठीक है, तो ये गार्बेज वैल्यू। अब जैसे ही अपन यहाँ आए, सबसे पहला फेज रन होता है, लाइफ टाइम में एक बार ही रन होता है, तो जे की वैल्यू यहाँ पे आके क्या सेट कर दी, वन सेट कर दी। ओके, चेक किया, वन क्या लेस देन है ट्वेंटी से, क्योंकि ये सेकेंड टाइम रन होता है। हाँ भैया वन लेस देन है ट्वेंटी से, तो ये ट्रू है, तो ट्रू है तो बॉडी पार्ट रन होगा। तो अब बहुत सारे लोगों ने यहाँ पे भी टाइम वेस्ट किया होगा, ठीक है। देखो आपके पास एग्जाम में टाइम नहीं रहता, इसलिए मैं इसको टाइम वेस्ट बोल रहा हूँ, बट नॉर्मली आप इसको सॉल्व करके देख सकते थे, ठीक है। आप टाइम वेस्ट में क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि आपने इसको सॉल्व करने की कोशिश की होगी, पर मैं ऐसा कह रहा हूँ कि भैया इसको सॉल्व करके आपने क्यों देखा, क्यों मैं ऐसा पूछ रहा हूँ या कह रहा हूँ कि भाई के की वैल्यू को तुम कहीं यूज कर रहे हो क्या। अगर इसमें टेन भी आ जाता, इसमें ट्वेंटी भी आ जाता, तो मैंने कहीं पे इसको प्रिंट नहीं करवाया, ना ही मैं किसी एक्सप्रेशन में कहीं किसी कंडीशन में उसको यूज कर रहा हूँ, तो के की वैल्यू कुछ भी हो मुझे उससे क्या लेना देना। सेकंड थिंग कि यहाँ पे भी मैंने कहीं पे जे प्लस प्लस या जे की वैल्यू में चेंज किया होता या आई की वैल्यू में चेंज किया होता तो ठीक है उनकी वैल्यूज पे कुछ इम्पैक्ट पड़ता तो वो यहाँ पे इम्पैक्ट पड़ता, ठीक है। बट यहाँ पे हमने कुछ भी नहीं किया, सिर्फ के को इनिशियलाइज कर रहे हैं, ठीक है। तो मुझे इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि के की वैल्यू को मैं कहीं यूज ही नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे प्रिंट करवा रहा था के की value, then I can solve it, okay. But इस क्वेश्चन के लिए इस के को सॉल्व करने की कोई नीड नहीं है, ये जस्ट आपको ट्रिक करने के लिए लिखा जाएगा जहां पे आपका टाइम वेस्ट हो। आप इसको हर बार चेक करेंगे कि यार भाई के की वैल्यू क्या हो रही है, के की वैल्यू क्या हो रही है, जबकि उसका कोई यूज ही नहीं है, ठीक है। ये जस्ट टाइम वेस्ट करने के लिए दिया जाएगा आपको। तो आपको इसी चीजों का भी ध्यान रखना है कि किसको सॉल्व करना है, किसको सॉल्व नहीं करना, ठीक है। तो इसका तो कोई सेंस नहीं है, तो मैं इसको सॉल्व करके दिखा भी नहीं रहा हूँ आपको, आप इसको सॉल्व करके देख सकते हैं। नॉर्मली कंडीशन ट्रू होगी, फॉल्स होगी, तो टर्नरी ऑपरेटर है। ऑलरेडी मैं टर्नरी ऑपरेटर भी मेरे प्रीवियस वीडियो में बता चुका हूँ, तो आप वहां से देख सकते हैं, आप वहां से देख सकते हैं, ठीक है। तो अपन चलते सीधे प्रिंटफ स्टेटमेंट में। तो यहाँ पे क्या होगा, ये प्रिंटफ क्या कर रहा है, Tech Xperty को एक बार प्रिंट कर रहा है। तो ठीक है भैया, कंसोल पे क्या हो, क्या होगा, Tech Xperty डॉट कॉम एक बार प्रिंट हो गया होगा, ठीक है। अब क्या होगा, थर्ड पार्ट तो रन हो गया, अब इसका फोर्थ पार्ट रन होगा। तो फोर्थ पार्ट रन होते टाइम भैया ये पूरा का पूरा एक्सप्रेशन सॉल्व होगा, इसके बाद उसकी वैल्यू जे में इनिशियलाइज होगी। अब यहाँ पे क्या, सॉरी असाइन होगी, ठीक है, ये असाइन होगा। नाउ यहाँ पे क्या होगा भैया, अब यहाँ पे आपको ढंग से इसको सॉल्व करना है। क्यों ढंग से सॉल्व करना है, क्योंकि यहाँ पे आपको बोर्ड मास का कॉन्सेप्ट फॉलो करना है, ठीक है। तो यहाँ पे उसके हिसाब से सबसे पहले ब्रैकेट सॉल्व होंगे। तो ब्रैकेट सॉल्व करेंगे अगर अपन, तो यहाँ पे क्या हो रहा है, आई डिवाइड बाय जे। तो आई की वैल्यू देखिए आपने क्या हो रही है, twenty, twenty divide by one तो 20 डिवाइड बाय 1 20 ही आएगा। तो इसकी जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा, 20 रिप्लेस हो जाएगा। अब 20 इंटू फोर प्लस वन, ठीक है, अपने पास ऐसा कुछ बचा है, ठीक है, अपन ऊपर लिख लेते हैं वन प्लस फोर इंटू ट्वेंटी, ठीक है, ऐसा कुछ अब अपने पास बचा। अब यहाँ पे भैया अपने को क्या करना है, देखना है कि पहले किसके साथ इसको सॉल्व किया जाएगा, ट्वेंटी इंटू फोर या twenty, sorry, twenty into four या वन प्लस फोर जो कि बिकम फाइव होगा, फाइव इंटू ट्वेंटी। तो यहाँ पे भी भैया बॉडमास अप्लाई करना है जिसमें इंटू की प्रायोरिटी ज्यादा होती है, तो ट्वेंटी इंटू फोर, तो इट्स बिकम एटी। अब ये एटी हो जाएगा, एटी प्लस वन कितना हो गया, एटी वन। तो यहाँ पे इस पूरे की जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा, एटी वन। तो जे की वैल्यू क्या हो जाएगी, एटी वन, जो अपन यहाँ पे लिख देते हैं कि जे की वैल्यू क्या हो चुकी है, एटी वन हो चुकी है। अब लेटेस्ट वैल्यू जे की आ चुकी है जो कि क्या आई है, एटी वन आई है। कैसे आई है वो भी अपन ने चेक करा अच्छे से और देखा। अब अपन वापस से आएंगे कहाँ पे भैया, कंडीशन पार्ट पे। कंडीशन पार्ट पे आए तो हमने चेक किया क्या जे लेस देन है आई से। कंडीशन पार्ट पे आके अपन ने क्या चेक किया, जे क्या लेस देन है आई से। देखा भैया जे की वैल्यू क्या है, एटी वन, एटी वन आई की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी, एटी वन क्या लेस देन है ट्वेंटी से, कंडीशन फॉल्स। अब कंडीशन फॉल्स हो गई तो क्या इनमें से कुछ रन होगा, नहीं होगा। तो इससे डायरेक्टली क्या होगा, वो For Loop के बाहर आ जाएगा। अगर रेस्ट ऑफ द कोड कुछ होता तो वो प्रिंट होता, तो यहाँ पे कुछ नहीं है तो कुछ भी नहीं प्रिंट होगा। फर्स्ट टाइम सिर्फ एक बार Tech Xperty जो प्रिंट हो गया वो हो गया। तो इसका आंसर क्या होगा, Tech Xperty प्रिंट होगा एक टाइम पे, ठीक है, एक ही बार प्रिंट होगा Tech Xperty, ये इसका आंसर होगा। सो, देखो क्वेश्चन में कुछ नहीं था। नॉर्मली अगर कंफ्यूज हुए होंगे आप तो सिर्फ इस वजह से हुए होंगे, जिसको मैं बहुत बार बोल चुका हूँ कि भैया कुछ भी लिख सकते हैं वो, उनके लिखने पे मत जाओ, ठीक है, लिखने पे डिपेंड करता है। मैंने बोल दिया यहाँ पे एक्सप्रेशन आएगा, यहाँ पे अपडेट करना है वैल्यू को, कर भी सकते हो नहीं भी कर सकते हो। यहाँ पे एक्सप्रेशन बोला है मैंने, अब एक्सप्रेशन में कुछ भी लिख सकता है वो, अपडेट करना चाहे तो करे, नहीं करना चाहे तो नहीं भी करे, ठीक है। बट आपको नॉर्मली जैसे सॉल्व करने का बोला है बस वैसे सॉल्व करते जाना है, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब अपन चलते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन। अब इसको देख, इसको देख के इसको थोड़ा सा सॉल्व करने की कोशिश करो कि इसका क्या आंसर होगा, और फटाफट मुझे कमेंट में बताओ कि इसका क्या आंसर आ रहा है आपके पास, ठीक है। देन अपन फटाफट इसको सॉल्व करेंगे। नाउ क्या हुआ भैया, यहाँ पे, यहाँ पे अभी थोड़ा और आपका दिमाग खराब हो गया होगा कि यार यहाँ पे इंक्रीमेंट कैसे आ गया, कंडीशन यहाँ पे कैसे आ गई, ये तो ठीक है, इन दोनों का क्या, ठीक है। यहाँ तो हम क्या करते थे, कंडीशन चेक करते थे, कंडीशन यहाँ पे होनी चाहिए थी, आई प्लस प्लस होना यहाँ पे होना चाहिए था। भाई किसने बोला आपको, मैं शुरू से यही समझाते आया हूँ। मैं क्या बोला, यहाँ पे एक्सप्रेशन हो सकता है, यहाँ पे एक्सप्रेशन हो सकता है, ठीक है। इसको सिर्फ ट्रू या फॉल्स चाहिए। ट्रू या फॉल्स का मतलब क्या होता है, फॉल्स मतलब जीरो, और ट्रू मतलब एनी वैल्यू जीरो को छोड़ के, ठीक है, वो वन हो, टू हो, थ्री हो, कुछ भी हो, नॉन जीरो वैल्यू क्या हो जाएगी, ट्रू में कंसिडर होगी, ठीक है। ये जीरो और वन का कॉन्सेप्ट होता है। तो इसको क्या चाहिए भैया, ये जो पार्ट है टेस्ट कंडीशन वाला, इसको ट्रू या फॉल्स चाहिए। अब ट्रू या फॉल्स तुम जरूरी नहीं है जीरो ही पास करो, जरूरी नहीं है वन ही पास करो, जरूरी नहीं है तुम कंडीशन पास करो जो वन ला के दे या टू ला के दे, ठीक है। तुम कुछ भी लिख सकते हो, ये तुम्हारे पे डिपेंड करता है, ठीक है। तो अब इसको सॉल्व करके देखते, ये कॉन्सेप्ट क्लियर रखो कि कोई भी चीज कहीं भी लिखी जा सकती है। उसने सिर्फ बोला For Loop वाले ने कि भैया दो सेमीकोलन लगाओ, उसको छोड़ के तुम्हें जो करना है वो तुम करो, तुम्हारी मर्जी पे डिपेंड करता है। क्या हुआ यहाँ पे, आई, आई की वैल्यू वन, आई की वैल्यू वन हो गई। अब यहाँ पे क्या आए भैया, यहाँ पे आए अपन कंडीशन चेक। कंडीशन में तो कुछ नहीं था, हमको ट्रू या फॉल्स चाहिए था। अब आई प्लस प्लस हुआ तो आई की वैल्यू क्या करी भैया, नॉर्मली तो यहाँ पे वन ही आएगी, अभी बाद में इंक्रीमेंट होगी, तो यहाँ पे इसको बाय डिफॉल्ट क्या मिला, वन मिला। वन मिला मतलब ट्रू मिला, ट्रू मिला तो बॉडी को रन करने आएगा, और आई की वैल्यू तो एक से बढ़ चुकी है तो टू हो चुकी है। आई की वैल्यू प्रिंट करने आएगा तो कंसोल पे टू प्रिंट हो जाएगा, ठीक है। फाइनल आंसर नहीं है, आंसर आएगा तो थोड़ा देखते रहिए। टू प्रिंट हो गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, कुछ कंडीशन चेक हो रही है क्या टू लेस देन हंड्रेड है क्या। अरे भैया कंडीशन ट्रू भी हो या फॉल्स भी हो, इससे कोई लेना देना नहीं है। अगर ये ट्रू भी होता है या फॉल्स भी होता है तो आपका प्रोग्राम टर्मिनेट नहीं होगा, क्योंकि ये जस्ट एक स्टेटमेंट है, जस्ट एक एक्सप्रेशन है, इसका इम्पैक्ट नहीं पड़ेगा। टेस्ट कंडीशन यहीं चेक होती है, ठीक है। ये जस्ट ट्रू या फॉल्स रिटर्न कर देगा, यहाँ पे वन या जीरो आ जाएगा, वन आएगा या जीरो आएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। वो जस्ट इसकी जगह क्या होगा, वन या जीरो क्या हो जाएगा, रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है। बस इतना सा चलेगा। अब ये रन होने के बाद वापस से हम इस पार्ट पे आएंगे। आई की वैल्यू टू हो चुकी थी, आई की वैल्यू फिर एक से बढ़ जाएगी, एक से बढ़ गई तो क्या हो गई, आई की वैल्यू थ्री हो गई, थ्री हो गई तो यहाँ पे आके वापस से प्रिंट करेंगे तो क्या हो जाएगा, थ्री प्रिंट हो जाएगा। फिर क्या होगा, फिर आई की वैल्यू तुमने चेक करी, ठीक है। अब ऐसा मत कह देना कि भैया आई लेस देन हंड्रेड, ठीक है, ये मत देख के तुम क्या कर देना कि यार ये नाइन्टी नाइन टाइम्स रन होगा। मैंने क्या बोला भाई, कंडीशन यहाँ लिखो तो कोई सेंस है, यहाँ लिखो तो वो कोई सेंस की कंडीशन नहीं है। ये जीरो देगा या वन देगा, जिससे For Loop को कोई इम्पेक्ट नहीं होना है, ठीक है। अब मैं सपोज करके चलता हूँ कि मेरे आई की वैल्यू बढ़ते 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 हंड्रेड हो गई, एक टाइम आया आई की वैल्यू हंड्रेड हो गई, हंड्रेड क्या लेस देन है हंड्रेड से, आप यहाँ पे देख के इस लूप से बाहर हो जाओगे, बट नहीं होना है, ठीक है। ये कोई कंडीशनल पार्ट नहीं है, ये इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट वाला पार्ट है, अपडेट वाला पार्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ भी होगा उससे फर्क नहीं पड़ता, वन आए जीरो आए कुछ लेना देना नहीं है। अब यहाँ आए यहाँ पे देखा आई की वैल्यू हंड्रेड, हंड्रेड भैया नॉन जीरो है, मतलब क्या, ट्रू। ट्रू हुआ तो वो अंदर आएगा, अंदर आएगा तो फिर हंड्रेड भी प्रिंट कर देगा। अब ये, ये चीज कब तक प्रिंट होती रहेगी, अगेन I की वैल्यू बढ़ी वन हंड्रेड एंड वन, तो ये इनफाइनाइट टाइम चलता रहेगा, ठीक है। ये कब प्रिंट होना बंद करेगा, जब आपका स्टैक ओवरफ्लो हो जाएगा। कंपाइलर आप कोई सा भी चूज करके ट्राई कर सकते हो, सारे कंपाइलर्स पे सेम आंसर आएगा। ये स्टैक ओवरफ्लो पे चले जाएगा, ठीक है। ये प्रिंट करता रहेगा, करता रहेगा, करता रहेगा जब तक कि आपका स्टैक ओवरफ्लो नहीं हो जाता, ठीक है। तो इसमें देखो इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन का आंसर तो सिंपल है, बट इस क्वेश्चन को बताने का सेंस सिर्फ इतना था मेरा कि आप कोई भी चीज कहीं भी लिख सकते हो, ठीक है। For Loop ने रूल्स में सिर्फ बोला है कि उसको सेमीकोलन चाहिए। टेस्ट कंडीशन यहाँ हो सकती है, नहीं भी हो सकती, चलेगा, क्योंकि टेस्ट कंडीशन का मतलब ट्रू या फॉल्स। तो तुम अगर डायरेक्टली भी ट्रू फॉल्स किसी तरीके से बना दोगे तो भी वो एक्सेप्ट कर लेगा। यहाँ कंडीशन लिखने का कोई सेंस नहीं है क्योंकि ये अपडेट का है, ठीक है। यहाँ पे कोई वैल्यू अपडेट होती है तो वहां कंडीशन चेक करने का इस बॉडी पे कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता, ठीक है। तो इन बातों का थोड़ा ध्यान रखो, ये एक्सप्रेशन है, जरूरी नहीं यहाँ पे इनिशियलाइजेशन हो या कोई भी चीज हो, ठीक है। तो इसको अच्छे से एक दो बार सॉल्व करके देखना तो आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब अपन एक दो क्वेश्चंस और देख लेते हैं और इस सेशन को वाइंड अप करते हैं। सो, एक और क्वेश्चन इस सीरीज का, ठीक है, नॉर्मल क्वेश्चन है, जल्दी से इसका आंसर दे दो। कुछ सोचो पहले, कमेंट करो और आंसर दो। होप आपको कॉन्सेप्ट याद होगा तो आपने क्वेश्चन के आंसर देने की कोशिश की होगी। अब इसका आंसर सिंपली भैया एरर है। अब ये कंपाइल टाइम पे ही एरर आ जाएगी, ठीक है। क्यों आ जाएगी, मैं पहले ही कह चुका हूँ इसके रूल्स में कि भाई एक For Loop को कुछ नहीं चाहिए, बट इसको दो सेमीकोलन तो चाहिए ही चाहिए, ठीक है। दो सेमीकोलन इसके लिए मैंडेटरी हैं। अब अगर दो सेमीकोलन नहीं लगाओगे तो ये डायरेक्ट एरर थ्रो करेगा। ज्यादा सोचना नहीं, ज्यादा समझना नहीं, जो कॉन्सेप्ट बताया बस कॉन्सेप्ट का ध्यान रखो, आंसर दे दो, आंसर करेक्ट ही होगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ, ठीक है। अब लास्ट क्वेश्चन, अब ये लास्ट क्वेश्चन मैं नहीं सॉल्व करूंगा, बट इसका थोड़ा सा मैं ओवरव्यू दे देता हूँ। ये क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है, अगर आपसे नहीं बनता है तो फिर आप मुझे Facebook पे, Whatsapp पे, इंस्टाग्राम पे कहीं पे भी इन्फॉर्म कीजिए, तो मैं आपको इस क्वेश्चन को एक्सप्लेन कर दूंगा, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में क्या किया भैया, ये क्वेश्चन थोड़ा सा मिलता जुलता है कुछ प्रीवियस क्वेश्चंस के जैसे। अ, जो कि आप पहले सॉल्व कर चुके हो तो उनसे ही मिलता जुलता, बट इसमें हमने थोड़ा सा इसको डिफरेंट कर दिया। थोड़ा सा डिफरेंट क्या किया भैया, ये तो सेम है, यहाँ पे इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट हो रहा है, बट जो कंडीशनल पार्ट था, अब इसमें अपन ने क्या करा, एक कंडीशन नहीं लगाते हुए दो दो कंडीशन लगा दिए, ठीक है, जैसा हम पिछली बार भी कर चुके हैं। बट इस बार अपन ने क्या किया, पिछली बार अपन ने क्या लगाया था, कॉमा ऑपरेटर लगाया था, ठीक है, बट इस बार हमने क्या लगा दिया, लॉजिकल एंड ऑपरेटर लगाया है। अब इससे क्या होगा ये तो आपको पता ही होगा भैया, लॉजिकल एंड को क्या चाहिए रहता है, दोनों तरफ ट्रू चाहिए रहता है, तभी वो ट्रू देता है, नहीं तो वो क्या दे देता है, फॉल्स दे देता है, ठीक है। ये बेसिक कॉन्सेप्ट है जो मैं बहुत अच्छे से मेरे पुराने वीडियोस में एक्सप्लेन कर चुका हूँ और उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस भी। तो अगर आपको नहीं पता कि लॉजिकल एंड ऑपरेटर या लॉजिकल ऑपरेटर कैसे काम करते हैं तो आप पुराने वीडियोस में देख सकते हैं। अब जबकि मैं बता चुका हूं आपको कि लॉजिकल ऑपरेटर का क्या काम होता है, आप इस क्वेश्चन का आंसर देने की कोशिश करो। इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में दो, जो दे पा रहे हैं आंसर वो देने की कोशिश करो। उसके बाद इस क्वेश्चन को रन करो किसी भी कंपाइलर में और मैच करो आपके आंसर सही आ रहे या नहीं आ रहे। अगर क्वेश्चन गलत आता है या क्वेश्चन में कोई भी आपको डाउट आ रहा है तो आप मुझे कमेंट में बताओ, मुझे मेल करो, मुझे व्हाट्सएप करो, आपको जो लग रहा है वो करो। वहां से मुझे इन्फॉर्म करो कि भैया मुझसे ये क्वेश्चन नहीं हुआ, ये नहीं बन पाया, इसमें मुझे ये प्रॉब्लम आ रही है या मुझे ये डाउट है, तो मैं ये क्लियरिफाई कर दूंगा। मैं इस क्वेश्चन को क्यों नहीं सॉल्व कर रहा हूँ, क्योंकि ऑलमोस्ट इसके ऑलमोस्ट इस जैसे अपन बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तो एटलीस्ट मैं एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन आ गया होगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो मैं अवेलेबल हूँ ट्वेंटी फोर बाई सेवन, कभी भी कॉल करके पूछ लो, मैसेज करके पूछ लो, जब भी मैं अवेलेबल रहूंगा आपको मैसेज या कॉल पे रिप्लाई कर दूंगा। तो इस क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करने की कोशिश करो। ट्विटर पे, Facebook पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो करो। जो भी आपको स्टडी मटेरियल लग रहा है मुझे व्हाट्सएप करके ले लो, या फिर मैं अपनी वेबसाइट पे भी बहुत ही जल्दी अपलोड कर दूंगा सारा का सारा स्टडी मटेरियल, तो आप वहीं से जाके डायरेक्टली डाउनलोड कर लेना, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व करने की कोशिश करो, जितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे उतना आपके लिए अच्छा है। बट मेन थिंग का ध्यान रखने के भैया कॉन्सेप्ट समझो। अगर आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हैं तो क्वेश्चन कोई भी आ जाए आप सॉल्व कर लोगे, बट अगर आपके कॉन्सेप्ट ही क्लियर नहीं है तो बस आप क्वेश्चन सॉल्व करते जाओगे, बट कभी भी एक सही आंसर पे नहीं पहुंच पाओगे, ठीक है, कि भैया इसका ऐसा ही आंसर आएगा। कभी भी ऐसा कोई क्वेश्चन बनता है तो मैं ऐसा आंसर लगा दूंगा, ठीक है, आप इतने कॉन्फिडेंट नहीं हो पाओगे। एक सिंपल चीज फॉलो करो, कॉन्सेप्ट फॉलो करो, ठीक है। जहां भी पढ़ना है, जहां भी याद रखना है, सिर्फ कॉन्सेप्ट याद रखो और कॉन्सेप्ट पढ़ो, और उस कॉन्सेप्ट के बेस पे अलग-अलग क्वेश्चंस को सॉल्व करो। होप सो आपको वीडियो पसंद आई होगी। मैक्सिमम यार मेरे हिसाब से जितना हो सका मैंने कवर करने की कोशिश करी। देखो वीडियो पसंद आई तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना। दोस्तों के साथ शेयर करो जो अलग-अलग एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनको भी बताओ। कुछ भी डाउट्स क्यूरीज आ रही हैं तो कमेंट करो, फॉलो करो, जुड़ो, ठीक है। अपन देखते हैं और क्या क्या कोडिंग कॉम्पिटिशन अपन रख सकते हैं, कोडिंग के और, और क्या क्या चैलेंजेस अपन रख सकते हैं अपने Facebook इंस्टाग्राम पेजेस पे, तो अपन देखते हैं फ्यूचर में और क्या क्या एनहेंसमेंट कर सकते हैं, तो अपन करते रहेंगे। तो वहाँ मुझे फॉलो करो, आपको नए नए डेली चैलेंजेस क्वेश्चंस मिलते जाएंगे। सो फायदा उठाओ यार, फ्री हो अभी एक दो महीने तो रहोगे फ्री जहाँ तक मुझे लगता है, तो उतने टाइम आराम से फायदा उठाओ, हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करो, ठीक है गाइस। तो यहीं पे अपन सेशन वाइंड अप करते हैं। For Loop यहाँ पे अभी खत्म हो रहा है। अगर मुझे कोई और क्वेश्चंस लगे तो मैं वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा। सो बाय बाय गाइस, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। बाय।